नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप सभी का स्वागत है the next gen में। तो आज के वीडियो में मैं आप सबको कुछ टिप्स देने वाला हूं जिससे आपको एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग होगा कि कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए और कौन सा फ़ोन आपको नहीं लेना चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला चीज़ जो आपको देखना है वो है प्रोसेसर, क्योंकि अगर प्रोसेसर अच्छा हुआ तो आपको एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा मिलने वाला है फ़ोन यूज़ करते वक्त। तो आजकल स्नैपड्रैगन 660 या उससे ऊपर होना बहुत ही ज़रूरी है ताकि आपका डे टू डे यूजेस अच्छे से हो जाए। तो ये प्रोसेसर जनरली 10,000 के प्राइस रेंज में आपको मिल जाएगा एंड अगर आपका बजट 15 से 16 हज़ार है तो आपको स्नैपड्रैगन 730G तक प्रोसेसर मिल सकता है। तो इसमें आपका डे टू डे यूज अच्छे से हो जाएगा और अगर आप गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं तो इस प्रोसेसर में आप हाई सेटिंग्स तक गेमिंग कर सकते हैं। तो आप देख ही सकते हैं कि प्रोसेसर कितना बड़ा रोल प्ले करता है एक स्मार्टफोन में। दूसरी चीज़ जो आपको अपने ध्यान में रखनी है वो है बैटरी बैकअप, क्योंकि अगर आप अच्छा से अच्छा फ़ोन ले लेते हैं बट आपको वो एक अच्छा बैकअप नहीं देता है तो फ़ोन लेना बर्बादी हो जाएगा। क्योंकि अगर आपके पास अच्छे स्पेसिफिकेशन का फ़ोन है बट आप उसे यूज़ ही नहीं कर पा रहे तो क्या फ़ायदा। इसीलिए आपके फ़ोन में 4000 थाउजेंड की बैटरी होनी बहुत ही ज़रूरी है। 4000 थाउजेंड की बैटरी होने से आपका फ़ोन लगभग एक दिन का बैटरी बैकअप आपको दे ही देगा। और अगर 4500 या 5000 mAh का बैटरी है तो आपको लगभग एक से डेढ़ दिन का बैकअप मिलेगा सिंगल चार्ज पे, अगर आप नॉर्मल यूजेस करते हैं तो। तो बैटरी की बात चल रही है तो चार्जिंग की भी बात कर ही लेते हैं। तो आपको ऐसा फ़ोन देखना है जिसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड हो, क्योंकि फास्ट चार्जिंग से आपका समय तो बहुत ज़्यादा बचेगा और आपका फ़ोन भी बहुत जल्दी चार्ज हो जाएगा। मान लीजिए आपके फ़ोन में चार्ज ही नहीं है और आपको अर्जेंटली कहीं निकलना है तो आप फ़ोन को चार्जिंग पे लगाएंगे और जब तक आपका पैकिंग होगा तब तक आपका फ़ोन फुल चार्ज हो जाएगा, अगर आपके फ़ोन में फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है तो। तो देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा आपका टाइम बचेगा अगर फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है तो। अब बात कर लेते हैं रैम की, तो चार जी बी सही है आपके डेली यूजेस के लिए। और अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं या फिर मल्टीटास्किंग बहुत करते हैं तो आप सिक्स जी बी या एट जी बी प्रेफर करिए यूज़ करना, but for daily uses four G B is enough. अब बात कर लेते हैं कैमरा की, तो आजकल कंपनीज हमें 48, 64 मेगापिक्सल्स की कैमरा प्रोवाइड करते हैं हमारे फ़ोन में। बट एक सबसे बड़ा मिथ है कि अगर आपके पास ज़्यादा मेगापिक्सल का कैमरा है तो आपका पिक्चर क्वालिटी अच्छा आएगा। तो ये सरासर गलत है, क्योंकि आप जब भी नॉर्मल पिक्स वगैरह क्लिक करते हैं तो आपका फ़ोन 12 या 13 मेगापिक्सल यूज़ करता है फोटो वगैरह क्लिक करने के लिए। और ये सब जो आप 64, 48 मेगापिक्सल्स का कैमरा देखते हैं ये सब यूज़ होता है आपके बैनर्स वगैरह के लिए, ताकि आपका फोटो क्वालिटी कम ना हो। बट फॉर नॉर्मल पिक्चर्स 12 या 13 मेगापिक्सल ही यूज़ होता है कैमरा में। अब बढ़ते हैं स्टोरेज की तरफ, तो मिनिमम आपके फ़ोन में सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज होना ही चाहिए, क्योंकि आजकल स्मार्टफोन में इतना अच्छा कैमरा आ गया है कि अगर आप एक भी फोटो निकालते हैं तो पाँच पाँच छः छः एम बी का वो फोटो होता है। और अगर आप वीडियो वगैरह निकालते हैं तो वो भी बहुत बड़ा साइज़ का होता है। तो ये सब स्टोर करने के लिए आपको ज़्यादा स्टोरेज की ज़रूरत पड़ती है और सिक्सटी फोर जी बी थोड़ा कम लगने लगता है एक टाइम के बाद। तो आप प्रेफर करिए वन ट्वेंटी एट जी बी लेने का, और आप एस डी कार्ड का भी यूज़ कर सकते हैं अपना स्टोरेज बढ़ाने के लिए।
तो अगर आप एसडी कार्ड नहीं लेना चाहते हैं तो मेरा एक वीडियो है जिसमें मैं बताया हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन में 60 जीबी का स्टोरेज यूज़ कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप, आप जाकर उसे देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं स्क्रीन की। तो आप प्रीफर करिए एमोलेड स्क्रीन के फ़ोन खरीदने के लिए, क्योंकि एमोलेड स्क्रीन में आपको कलर्स वगैरह बहुत ही अच्छे दिखते हैं और बहुत ही पंची दिखते हैं। तो अगर आपका फ़ोन का स्क्रीन एमोलेड हुआ तो आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा फ़ोन यूज़ करते वक्त, और अगर आप मूवीज़ वगैरह देखते हैं तो वो भी बहुत ही अच्छे लगेंगे। अब बात कर लेते हैं कनेक्टिविटी की। तो आपके फ़ोन में ब्लूटूथ 5 का सपोर्ट होना चाहिए और वाईफाई 5 का भी सपोर्ट होना चाहिए, और अगर वाईफाई 6 का सपोर्ट मिलता है तो और भी अच्छी बात है। एंड अगर आप 5G phone लेते हैं तो आप फ्यूचर प्रूफ हो जाएंगे, क्योंकि अगर आपको इन फ्यूचर 5G use करना है तो आपको न्यू फ़ोन नहीं लेना पड़ेगा 5G use करने के लिए। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है अगर आप 5G phone खरीदते हैं तो। तो यही कुछ टिप्स थे जिसका अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से बहुत अच्छा फ़ोन खरीद सकते हैं, और वो भी अपने बजट में। तो और भी बहुत सारी चीज़ है, जैसे कि फिंगरप्रिंट सेंसर किसी का बैक में होता है, किसी का थंब के साइड में होता है, तो ये सब आप पे डिपेंड करता है, आपको थंब वाला अच्छा लगता है या फिर बैक वाला अच्छा लगता है। वीडियो यहीं पर खत्म होता है। एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।